हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? ऑब्वियसली अच्छे होंगे। फ्रेंड बता दूं, आज फिर से आपका साथ हाजिर हुआ हूँ kuwait शॉर्ट न्यूज़ का साथ। तो देर ना करें, चलिए शॉर्ट न्यूज़ की ओर चलते हैं।
kuwait में लेबर वर्कर्स को लेकर कुछ नई और बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें आई है। kuwait में अमीरी की तरफ से एक बड़ा ऐलान किया गया है, तो न्यूज़ आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहली खबर है kuwait में खितान के अंदर 16 लोगों को पकड़ा गया इकामा कानून का उल्लंघन करने के मामले में। ये सभी अलग अलग कंट्रियों के थे। छः नकली नौकरानी जो डोमेस्टिक लेबर ऑफिस होते हैं वो पकड़े गए। इनके थ्रू 20 आदमियों को पकड़ा गया। 20 के 20 खादम वाले थे और ये इकामा कानून का उल्लंघन करने के मामले में इनको पकड़ा गया। मुबारक अल कबीर गवर्नर से सबा अल नासर एरिया से 45 लोगों को पकड़ा गया। ये सभी इकामा कानून के उल्लंघन करने वाले थे। सभी को आगे भेजा गया जांच के लिए और सभी के इकामा वैलिड थे। इनमें कुछ 20 नंबर, कुछ 18 नंबर वाले थे। कुछ लोगों को काम करते हुए ओल्ड शुक सालमिया से पकड़ा गया। टोटल 100 लोगों के लगभग पकड़ा गया। एक ही दिन में अलग अलग जगहों पर अलग अलग कंट्रियों के लोग थे। सभी लेबर वर्कर्स जो इकामा कानून का उल्लंघन किए थे। इसके बाद अगली खबर है, एक निरीक्षण अभियान चलाया गया जिसमें कि अहमदी के अंदर अलजोर एरिया और बेनाइदर एरिया में दो जगह पर जो बड़ी हपलोरीज आती है उनमें बकाला लगाए जाते हैं इस टाइप के बिना लाइसेंस के, और जो उनमें काम करने वाले लोग थे बकाले में वो इनका इकामा उस काम का नहीं था। तो आठ लोगों को पकड़ा गया। आठ हपलोरीज को उठा के आगे उनको ministry of interior traffic department के गैराज में भेजा गया क्योंकि ये बिना लाइसेंस के चल रहे थे जो बकाले। kuwait में अमेरिकी की तरफ से एक डिक्री जारी करके ऐलान किया गया जिसमें कहा गया कि जो शेख अहमद नवाफ अल अहमद अल जाबर अल सबा यानी कि प्राइम मिनिस्टर हैं kuwait के, उनको कहा गया कि वो kuwait की अभी नई कैबिनेट बना सकते हैं और सरकार फिर से शुरू कर सकते हैं। तो कैबिनेट बना दी गई है, सभी के नाम भी अनाउंस कर दिए गए हैं कि कौन सा मंत्री किस सेक्टर के अंदर होगा। इसमें जो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं kuwait के अंदर, वो पहले हैं, वही रहेंगे शेख तलाल। kuwait के अंदर फिश मार्केट में लेबर की काफ़ी ज़्यादा कमी हो गई है, जिसको देखते हुए फिश की भी रेटें बढ़ गई है kuwait में फिश मार्केट के अंदर, जिसमें कहा जा रहा है सरकार के थ्रू कि जो फिश पकड़ने वाली लेबर है kuwait में अभी बहुत ही कम है, यानी कि जितना चाहिए उससे आधा भी नहीं है अभी। तो फिश मार्केट के अंदर लेबर की ज़्यादा कमी होने की वजह से फिश काफ़ी ज़्यादा महंगी हो गई है। जितनी फिश चाहिए उतनी नहीं आ रही है, काफ़ी शॉर्टेज हो रही है फिश की और लेबर की। इसको बहुत ही जल्द सोल्व करने के लिए कहा गया है। kuwait की दो बड़ी खबरें हैं। एक सेक्टर के अंदर लेबर वर्कर्स की शॉर्टेज है, कमी है, तो उसके अंदर लेबर वर्कर्स चाहिए नए। और एक खबर है जिसमें भारी मात्रा में अलग अलग जगहों पर कई सारे लोगों को पकड़ा गया, लेबर को, वर्कर्स को। सबसे पहली खबर है लेबर वर्कर्स को पकड़ा गया जिसमें कि 100 लोगों के लगभग पकड़ा गया, जिसमें खेतान एरिया में 16 लोगों को पकड़ा गया इकामा कानून का उल्लंघन करने के मामले में। जो काम कर रहे थे इधर उधर उनका इकामा उस काम का नहीं था और ये अलग अलग कंट्रियों से थे। छः नकली डोमेस्टिक लेबर ऑफिस पकड़े गए, इनके थ्रू 20 लोग काम करने वाले पकड़े गए दिहाड़ी के ऊपर। इनका इकामे से कुछ लेना देना नहीं है, जहाँ पे उनको भेजे ये डोमेस्टिक लेबर ऑफिस वहाँ पे ये काम करके आते थे। 20 लोगों को पकड़ा गया।
45 लोगों को सबा अल नासर एरिया से पकड़ा गया। एकामा कानून का उल्लंघन करने के मामले में सभी काम करते हुए मिले और उनका बताका उस काम का नहीं था जो सिविल आईडी कार्ड में काम है kuwait की तरफ से, जिसमें एक एशियाई कंट्री से एक आदमी बैग के अंदर एक किलो पाउडर लेके आया था। वो पाउडर कौन सा था कुछ पता नहीं, हो सकता है कोई आयुर्वेदिक हो या फिर किसी टाइप का नशा करने का हो, लेकिन कस्टम को कुछ पता नहीं चलने की वजह से पाउडर का उसको बाद में हिरासत में लिया गया, सामान को सीज किया गया, उसको आगे कानूनी कार्रवाई के लिए और उस पाउडर को चेक करने के लिए भेजा गया कि किस टाइप का है या कौन सा है, किस चीज़ का है, यानी कि इस टाइप से कोई भी ऐसी चीज़ ना लाए। दूसरी जो खबर है, kuwait एयरपोर्ट पर एक आदमी 250 टेबलेट्स लेके आया था जो कि kuwait के अंदर अलाउड नहीं है इस टाइप की टेबलेट, और वो लेके आया था तो उसको भी आगे कानूनी कार्रवाई के लिए भेजा गया। ये दोनों आदमी एशियाई कंट्री से आए थे और जो टेबलेट वाला आदमी है वो बैग के अंदर अच्छे से कपड़ों के अंदर छुपा के लाया था टेबलेट्स को। इसके बाद अगली खबर है kuwait के अंदर एमपी शुएब साबान है, उन्होंने कहा है कि kuwait के अंदर जिनकी सैलरी 100 केडी से कम है या 100 केडी है, उनकी जो अभी हाल ही में एक दो महीने पहले फीस बढ़ाई गई थी मेडिकल फीस, उसको उन लोगों के लिए ना बढ़ाएं जिनकी सैलरी 100 केडी या उससे कम है, जिनकी पहले चल रही थी फीस उसी टाइप से लें। इसके बाद अगली खबर है kuwait के अंदर एमपी मुबारक अल हजरफ, उन्होंने एक प्रपोजल रखा जिसमें कहा है कि भेड़, ऊंट, बकरी इनको बूचड़खानों में बैंड लगाना चाहिए काटने से। सिर्फ और सिर्फ बूचड़खानों में बैन लगाने के लिए कहा है, प्रपोजल रखा है। kuwait के अहमदी एरिया में ट्रैफिक डिपार्टमेंट के थ्रू एक निरीक्षण अभियान चलाया सड़कों के ऊपर, जहां पे ड्राइविंग लाइसेंस चेक किए गए तो 10 गाड़ियां पकड़ी गई जो ऐसे लोग थे बिना ड्राइविंग लाइसेंस के ड्राइव कर रहे थे। kuwait में कोई कुवैती अगर शादी करके किसी विदेशी औरत को लाता है, किसी भी कंट्री से हो, तो 18 साल के बाद उसको नेशनलिटी मिल जाएगी, उस औरत को, वो कुवैती औरत बन जाएगी, उसको जंसिया मिल जाएगा। 18 साल पूरे करने होंगे जब शादी होगी उस तारीख से लेकर। अगर इस बीच में मान लो कि उसका पति मर जाता है कुवैती जो है और उसके बच्चा बच्ची कुछ हो जाते हैं, तो जो उसके बच्चे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं कुवैती के लिए, यानी कि औरत अप्लाई करेगी तो वो बच्चे कुवैती बन जाएंगे, नहीं तो बाद में 18 साल के बाद ही बनेंगे। अगर कुछ बच्चे वगैरह नहीं होते हैं और पति मर गया है तो बाद में उस कुवैती औरत को है जो वो 18 साल के बाद नहीं बन सकती अगर वो कहीं और शादी कर लेती है तो। बाकी अगर शादी करके लेके आते हैं, सब कुछ सही से चल रहा है तो 18 साल के बाद कुवैती औरत बन जाएगी, वो भी 18 साल पूरे होते ही नागरिकता मिल जाएगी। लेकिन तब तक एकामा बराबर रिन्यू होता रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि kuwait छोड़ के चले गए और फिर 18 साल बाद आए हैं, फिर वापस 18 साल के बाद वीज़ा निकलवाने के बाद आए और ले कि हमें कुवैती नागरिक बनाओ, तो ऐसा नहीं चलेगा। लगातार उनका जो है एकामा रिन्यू होता रहना चाहिए और एक बार भी 6 महीने से ज़्यादा बाहर नहीं रहना चाहिए kuwait से, चाहे औरतें हैं या फिर उनके बच्चे हैं, लगातार उनका एकामा रिन्यू होता रहना चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि kuwait के आने वाली ज़रूरी इंपॉर्टेंट खबरें मिस ना हो।
तो फ्रेंड, आशा करता हूँ वीडियो को पूरा देखे होंगे। आपका क्या विचार है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।